श्मला में हिमाचल कॉंग्रेज की एहम बैठक कॉंग्रेज प्रदेश अद्दक्ष प्रतिबास सिंग्य अद्दक्षता में बैठक जारी है सरकार के एक साल का कारेकाल पूरा होने को लेकर कारिकरम किया जाएगा और इस कारिकरम को धरमशाला में आयुजित किया जाएगा इस दौरानिक विशाल रैली की जाएगी कैबिनेट मंत्री विकरमद्यत्य सिंग ने इस बात की जानकारी दी और उन्होंने ये भी बताया कि इस विशाल रैली में प्रेंका गांधी शिर्कत करेंगी कि यारा तारीक को इस अंदर में एक रैली का आयोजन जिला कांगडा में रखा गया है जिसमें हमारी नेता कॉंग्रिस पार्टी की राष्ट्रिय महासरचिव आधर्निया श्रीमती प्रेंका गांधी वाडरा जी इसमें मुख्यतिती के रूप में उपस्तित रहेगी पार्टी की माननिया अलिक्षा फिरमती प्रेंका सिंग जी और सभी कॉंग्रिस पार्टी के वरिश नेता इस उपलक्ष में उपस्तित रहेंगे और एक साल के कारेकाल में मैं समझता हूँ कि हालां की ये एक साल बहुत चुनौतियों भरा रहा है आफ जानते हैं कि किस तरीके से प्रदेश को नुकसान इस पूरे एक साल के कारेकाल में खास करके बारिसों के सीजन में हमको देखने को मिला करीबं दस बारा हजार करोड रुपे का नुकसान प्रदेश को हुआ उसके बावजूद हमने मिलकर अपनी सभी बातों को पूरा करने का प्रयास भी किया है बहुत सी चीजों को पूरा भी किया है और जो भी और हमने चुनावी वादे किये हैं उनको भी चरनवर तरीके से मुख्यमंत्री जी और प्रदेश सरकार पूरा कर रही